ओब शांती आज 16 डिसंबर 2020 की प्राथव मुरली ये साकर महवाक्य है आज बाबा कहते हैं मीठे बच्चों पापों से हलका होने के लिए वफादार अनेश्ट बन अपने कर्म कहाने बाप को लिख कर दो तो ख्यमा हो जाएगी आज का प्रस्न है संगम योग पर तुम बच्चे कौन सा बीज नहीं बो सकते हो बाबा का उत्तर है दे अभिमान का इस बीज से सर्व बिकारों के जाड निकल पड़ते हैं इस समय सारे दुनिया में पाँच बिकारों का जाड निकले हुए हैं सब काम क्रोथ के बीज बोते रहते हैं तुम्हें बाब का डायरेक्शन है बच्चे योगवल से पावन बनो यहाँ बीज बोना बंद करों आज का गीत है तुम्हें पाके हमने जहां पालिया है जमीन तो जमीन आसमान भी पालिया ओम शांती मीठे मीठे रुहानी बच्चों ने गीत सुना अभी तो थ थोड़े हैं अनेकानेक बच्चे हो जाएंगे इस समय थोड़े प्राक्टिकल में बने हो फिर भी इस प्रजापिता ब्रह्मा को जानते तो सब है ना नाम ही है प्रजापिता ब्रह्मा कितनी धेर प्रजा है सब धर्म बाले इसको मानेंगे जरूर उन द्वारा ही मनुष् प्रजा पिता वो लोकिक बाप तो लिमिटेट प्रजा रचते हैं कोई नहीं भी रचते यह तो जरूर रचेंगे ऐसे कोई कहेंगे कि प्रजा पिता ब्रह्मा को संतान नहीं है इनकी संतान तो सारी दुनिया है पहले पहले है ही प्रजा पिता ब्रह्मा मुसल्मान भी आदम भी भी जो कहते हैं सो जरूर किसको तो कहते होंगे न कहेंगे जो भी धर्मबाले हैं सब इनको मानेंगे बोरो बर एक है हद का बाप दुसरा है बेहत का बाप यहां बेहत का बाप है बेहत का सुक देने वाला तुम पुरुसात भी करते हो, बेहत स्वर्ग के सुख के लिए, यहां बेहत के बाप से बेहत के सुख का वर्षा पाने आये हो, स्वर्ग में बेहत का सुख, नर्ग में बेहत का दुख भी कह सकते हैं, दुख भी बहुत आने वाले हैं, हाय हाय करते रहेंगे, बाप ने तु तुम बच्चे सामने बैठे हो और पूर्शार्द भी करते हो यहो तो प्रजा पिता दोनों हुए ना इतने धेर बच्चे हैं बेहत के मात पिता से कभी कोई दुस्मनी रखेंगे क्या माता पिता से कितना सुख मिलता है गाते भी हैं तो मात पिता हम बालक तेरे तुम्हारे कुरुपा से सुक घने रे यह तो बच्चे ही समझते हैं दुसरे धर्मबाले सब फादर को ही बुलाते हैं मात पिता नहीं कहेंगे सिर्व इहां ही गाते हैं तुम मात पिता हम बालक तेरे तुम बच्चे जानते हो हम पढ़कर मनुश्यों से देवता कांटे से फुल बन रह बाब खिवेया भी हैं बागबान भी हैं बाकी तुम ब्रामण सब अनेक प्रकार के माली हो मुगल गाडन का भी माली होता है ना उनकी पगार भी कितने अच्छी होती है माली भी नमर वार है ना कोई कोई माली कितने अच्छे अच्छे फूल बनाते हैं फूलों में एक किंग अब फ्लावर्स भी होता है, सत्यूग में किंग कुईन फ्लावर भी है न, यहां भल महराजा महरानी हैं परन्तु फ्लावर्स नहीं है, पतित बनने से कांटे बन जाते हैं, राष्ते चलते चलते कांटा लगा कर भाग जाते हैं, अजामिल भी उनको कह जाता है सबसे जास्ती भक्ती भी तुम करते हो बाम मार्ग में गिरने वाले चित्र देखो कैसे कैसे गंदे बनाये हुए हैं देवताओं के ही चित्र दिये हैं अब वह है बाम मार्गे के चित्र अभी तुम बच्चों ने यह बातें समझ ली है तुम अभी ब्रामण बने हो, हम विकारों से बहुत दूर दूर जाते हैं ब्रामणों में भाई बहन के साथ विकार में जाना यह तो बहुत बड़ा क्रिमिनल एसल्ड हो जाए नाम ही खराब हो जाता है इसलिए छोटे पन से ही कुछ खराब काम किया है तो वह भी बाबा को सुनाते हैं, तो आधा माफ हो जाता है याद तो रहता है ना, फलाने समय यह हमने गंदा काम किया बाबा को लिख कर देते हैं, जो बहुत वफादार अनेस्ट होते हैं वह बाबा को लिखते हैं, बाबा हमने इह इह गंदा काम किया ख्यमा करो, बाब कहते हैं, ख्यमा तो होती नहीं, बाकी सज बताते हो, तो वह हलका हो जाएगा, आगे फिर ऐसा कोई काम नहों, उसके लिए खबरदार करता हूं, बाकी दिल खाती जरूर है, कहते हैं बाबा, हम तो अजामिल थे, इस जनम की ही बात है, यह भी अभी तुम चानते हो, कब से बाम मारक में आकर पापात्मा बने हो, अब बाब फिर हमको पुन्यात्मा बनाते हैं, पुन्यात्माओं की दुनिया है, अलग, भल दुनिया एक ही है, परन्तु समझ गए हो, कि दो भाग में है, एक है, पुन्यात्माओं की दुनिया, जिसको स्वर्ग कह जाता है दूसरी है पापात्माओं की दुनिया जिसको नर्ग दुखधम कहा जाता है शुक की दुनिया और दुख की दुनिया दुख की दुनिया में सब चिल्लाते रहते हैं हमको लिबरेट करो अपने घर ले जाओ यह भी बच्चे समझते हैं कि घर में जाकर बैठना नही है फिर पाट बजाने वा आना है इस समय सारी दुनिया पती थे अभी बाप द्वारा तुम पावन बन रहे हो एम अबजेक्ट सामने खड़ी है और कोई भी इह एम अबजेक्ट नहीं दिखाएंगे कि हम इह बन रहे हैं बाप कहते हैं बच्चे तुम इह थे अब तुम बन फिर पुज्य बनने के लिए पुरुशार्थ चाहिए बाप कितना अच्छा पुरुशार्थ कराते हैं यह बाबा समझते हैं न हम प्रिंस बनूंगा नमर वान में है यह फिर भी हर बगत याद नहीं ठहरती है भोल जाते हैं कितना भी कोई मेहनत करे परन्तु अभी वह अ अभस्ता होगी नहीं करमातीत अभस्ता तब होगी जब लडाई का समय होगा पुरुशार्थ तो सब को करना है न इनको भी करना है तुम समझाते भी हो चित्र में देखो बाबा के चित्र कहां है एक‌दम जाड के पिछाडी में खड़ा है पते दुनिया में और नीचे में फिर तपस्या कर रहे हैं कितना सहच समझाया जाता है यह साब बातें बाब ने ही समझाई है यह भी नहीं जानते हैं थे बाबा ही नलेजफूल है उसको ही सब याद करते हैं हे परम्पिता परमात्मा आखर हमारे दुख हरो ब्रह्मा विश्नु संकर तो देवताएं हैं मुल बतन में रहने वाली आत्माओं को देवता थोड़े ही कहा जाता है ब्रह्मा विश्नु संकर का भी राज बाब ने समझाया है ब्रह्मा लच्मि नारण यह सब यहां ही है शुक्ष्मा बतन का शिर्व तुम बच्चों को अभी साख्यातकार होता है यह बाबा भी फरिष्टा बन जाते हैं यह भी बच्चे जानते हैं जो सिड़ी के उपर में खड़ा है वही फिर नीचे तपस्या कर रहे हैं चित्र में बिलकुल क्लियर दिखाया है वह अपने को भगवान कहां कहलालते हैं यह तो कहते हैं हम वर्त नटे पेनी थे तत्वम अभी वर्त पाउंड बन रहे हो तत्वम कितनी सहज समझने की बाते हैं कभी कोई बोले तो कहो देखो यह तो कलियू के अंत में खड़ा है ना बाबा कहते हैं जब जड़डी भुद अवस्ता होगी बानप्रस्त अवस्ता होती है तब मैं इसमें प्रवेश करता हूं अभी राज्योग की तपस्या कर रहे हैं तपस्या करने बाले को देवता कैसे कहेंगे मना प्रजापिता ब्रह्मा को अभी दवता नहीं कहेंगे जब संप्रन बन जाएंगे सक्समवत निवासी परमधाम निवासी हो जाते हैं फिर जब सुगधा में आते हैं तो फिर देवता का जाता है राज योग सिख कर यहां बनेंगे तुम बच्चों को भी ऐसा ताज बाला बनाते हैं न यहां सो देवता बनते हैं ऐसे तो दस बिस बच्चों के चित्र भी रख सकते हो दिखलाने के लिए कि यहां बनते हैं आगे सब क्या इसे फोटो निकले हुए हैं यहां समझाने की बात है न एक तरफ साधारन दुसरे तरफ डवल सिर्ताज तुम समझते हो हम यहां बन रहे हैं बनेंगे वह जिनकी लाइन क्लियर होगी और बहुत मीठा भी बनना है इस समय मनुश्य में कामक्रोध आदी का बीच कितना हो गया है सब में पांच विका रूपी बीच के छाड निकल पड़े हैं अभी बाप कहते हैं ऐसा बीच नहीं बोना है संगम यूग पर तुमको देह भिमान का बीच नहीं बोना है काम का बीच नहीं बोना है आधा कलब के लिए फिर रावन ही नहीं रहेगा हर एक बात बाप पेट पिछाडी में यह भी हैं फिर सबसे पहले भी यह हैं योगबल से कितना पावन बनते हैं सुरू में तो बच्चों को बहुत सक्यातकार होते थे भक्ति मार्ग में जब नुधा भक्ति करते हैं तब सक्यातकार होता है यहां तो यह बेठे बेठे ध्यान में चले जाते थे इसको जादू समझते थे यह तो First Class जादू है मीरा ने तो बहुत तपस्या की साधू संत आधी का संग किया यहां साधू आधी कहां है यह तो बाप है ना सब का बाप है शो बाबा यहां तो गुरू है नहीं, शो बाबा तो है, निराकार, फिर किस से मिलना चाहिए है, चाहते हो, उन गुरुओं के पास तो जाकर भेटा रखते हैं, यहां तो बाब बेहत का मालिक है, यहां भेटा आदी समझाने की बात नहीं, niego तो पैसा क्या करेंगे? यह ब्रह्मा भी समझते हैं हम विश्व के मालिक बनते हैं बच्चे जो कुछ पैसा आदि देते हैं उन्हों के लिए ही मुकान आदि बना देते हैं पैसे तो न सिबाबा के काम के हैं न ब्रह्मा के काम के हैं यह मुकान आदि बनाया ही है बच्चों के लिए बच्चे ही आकर सते हैं, कोई गरीब हैं, कोई साहुकार हैं, कोई तो दो रुपिय भी भेज देते हैं बाबा हमारी एक इट लगा दो, कोई हजार भेज देते हैं भावना तो दोनों की एक ही है, तो दोनों का इकवल बन जाता है फिर बच्चे जानते हैं जहां चाहे रहे कई फिर कह देते बाबा के पास भी खात्री होती है अरे वो तो जरूर करनी परती है न कोई कैसे हैं कोई तो कहां भी बेठे जाते हैं कोई बहुत नाजुख होते हैं बिलाग में रहने वाले, बढ़े बढ़े मेहलों में रहने वाले होते हैं, हर एक नेसन में बढ़े बढ़े सहुकार निकलते हैं, तो मौकान आदी ऐसे बनाते हैं, यहां तो देखो कितना धेर बच्चे आते हैं, किसी बाप को ऐसे ख्यालत थोड़े ही होंगे, कर के 10, 12, 20 पोत्रे-पोत्रियां हो, अच्छा, किसको 250 भी हो, इससे जास्ति तो नहीं होंगे, इस बाबा की फेम्ली तो कितनी बड़ी है और भी बुध्धी को खानी है, यहो तो राजधानी श्तापन हो रही है, बाब की फेम्ली कितनी बनेगी, फिर प्रजापिता ब्रह्मा की फेम्ल कितनी हो गई कलप कल जब आते हैं तब ही वंडरफूल बाते तुम्हारे कानों में पड़ती है बाप के लिए ही कहते हैं न हे प्रभु तुम्हारी गत्मत सबसे नियारी शुरू होती है भक्ती और ज्यान में फर्क देखो कितना है बाप तुमको समझाते हैं स्वर्ग में ज खेते हैं मैं निर्गुन हारे में कोई गुण नहीं बाकी पांच विकारों के अबगुण है राबन राज्य है अभी तुमको कितनी अच्छी नलेज मिलती है वह नलेज इतनी खुशी नहीं देती है जितनी यह तुम जानते हो हम आत्माएं उपर मुल बतन में रहने वाली है शुक्स्मा बतन में ब्रह्मा विष्णू संकर वह भी सिर्फ सक्यात्कार होता है ब्रह्मा भी यहाँ लच्मी नारण भी यहां के हैं यह शिर्फ तुम सक्यात्कार होता है ब्यक्त ब्रह्मा सोफिर सुक्स्मा वतनवासी ब्रह्मा फरिष्टा कैसे बन जाते हैं वह निशानी है बाकी है कुछ नहीं अभी तुम बच्चे सब बातें समझते जाते हो धारणा करने जाते हो नई बात नहीं है तुम अनेक बार देवता बनने हो डिटी राज्य थाना यह फिर चक्र फिरता रहता है वो अभिनाशी ड्रामा होता है यह है अनादी अभिनाशी ड्रामा यह तुम्हारे शिवय और कोई की बुथी में नहीं है यह सब बाब बेट समझाते हैं ऐसे नहीं कि परंपरा से चला आया है बाब कहते हैं हे यह ग्यान अभितुम को सुनाते हैं फिर यह प्राय लोफ हो जाता है तुम राजाई पद प्राप्त कर लेते हो फिर सत्यूग में यह नौलेज होती नहीं अच्छा मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती मात पिता बाब दादा का याद प्यार और गुट मर्निंग रुहानी बाब की रुहानी बच्चों को नमस्ते हम रुहानी बच्चों का भी रुहानी मात पिता बाब दादा को याद प्यार और गुट मर्निंग और नमस्त नमस्ते धारना के लिए मुख्य सार है पहला पॉइंट है सदा स्रूती रहे कि हम अभी ब्राम्हन है इसलिए विकारों से बहुत बहुत दूर रहना है कभी भी क्रिमिनल एसल न हो बाफ से वर्षा बाफ से बहुत बहुत अनेस्ट बफादार रहना है दुसरा पॉइंट है डवल शिरतास देवता बनने के लिए बहुत मिठा बनना है लाइन के लियर रखनी है राजयों की तपस्या करनी है आज का बर्दान है आज बहुत सुंदर बर्दान बाबा ने दिया है सरोप्रापती संपन्न भव का बर्दान इश्वर्य नसे द्वारा पुरानी दुनिया को भूलने बाले सरवप्राप्ति संपन्न भव बर्दान का विष्टार है जैसे वह नसा सब कुछ भूला देता है ऐसे यह इश्वर्य नसा दुखों की दुनिया को सहज ही भूला देता है उस नसे में तो बहुत नुक्सान होता है अधिक पिने से खतम हो जाते हैं लेकिन इह नसा अभिनासी बना देता है जो सदा इस्वर्य नसे में मस्त रहते हैं वो सर्वप्राप्ति संपन्न बन जाते हैं बाबा ने कहा, जो सदा इस्वर्य नसे में मस्त रहते हैं, वो हसर्व प्राप्ति संपन्न बन जाते हैं, एक बाब दुसरा ना कोई, यह अप सुरूती ही नसा चड़ाती है, इसी सुरूती से समर्थी आ जाती है, अच्छा, आज का स्लोगान है, एक दो को कपी करने के बजा बाब को कपी करो, अच्छा, ओम शान्ति